Manoj Bajpayee की मां का हुआ निधन, 20 दिनों से तबीयत खराब होने की वजह से अस्पताल में थी भर्ती। The family man actor Manoj Bajpayee पर दुखों का पहाड़ टूट पड़ा है। उनकी मां गीता देवी का आज सुबह आठ बजकर तीस मिनट पर निधन हो गया। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो Manoj Bajpayee की मां काफ़ी समय से बीमार थी और दिल्ली के एक अस्पताल में गुरुवार के दिन 80 साल की उम्र में आखिरी सांस ली। आपको बता दें कि Manoj Bajpayee अपनी मां के काफ़ी करीब थे। बीते साल ही एक्टर ने अपने पिता को भी खोया था। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो Manoj Bajpayee की मां की हालत पिछले 20 दिनों से काफ़ी गंभीर थी। उनके इलाज के लिए उन्हें दिल्ली के पुष्पांजलि मेडिकल सेंटर और मैक्स सुपर स्पेशलिस्ट अस्पताल में भर्ती करवाया गया था, जहां उनका इलाज चल रहा था। उनकी मां उनकी ज़िंदगी में पिलर थीं। Manoj Bajpayee के अलावा उनके दो बेटे और तीन बेटियां हैं। रिपोर्ट्स की माने तो बीते दिनों गीता देवी की तबीयत में सुधार हुआ था। वह लगातार डॉक्टर्स की निगरानी में थी। मां के अस्पताल में भर्ती होने की खबर सुनकर खुद Manoj Bajpayee भी अपने बिजी शेड्यूल से समय निकालकर उनसे अस्पताल में मिलने के लिए पहुंचे थे। आपको बता दें कि Manoj Bajpayee के लिए एक बहुत ही बड़ा नुकसान है, क्योंकि सत्या एक्टर ने बीते ही साल अपने पिता राधाकांत बाजपेयी को खोया है। उनके पिता का निधन 3 अक्टूबर 2021 में हुआ था। Manoj Bajpayee हमेशा से अपने माता-पिता के काफ़ी करीब रहे हैं। वह मीडिया से खास बातचीत के दौरान भी कई बार अपनी मां की समझाई और कही गई बातों को दोहराते हुए नजर आए हैं।